मैं आरपी, कैसे आप सब? क्या आपका फ़ोन चोरी हो गया है? अब इसको track पे कैसे डलवाएँ, क्या करें ताकि आपका फ़ोन रिकवर हो पाए? मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने फ़ोन को track पे डलवा सकते हैं। अगर आप एक आईफोन यूज़र है तो ये वीडियो देखिए, आईफोन के लिए स्पेशली मैंने बताया है कि उसको चोरी होने पे कैसे track पे डलवा सकते हैं। सबसे पहले तो आप अपने लोकल पुलिस स्टेशन में जा कर के अपने मिसिंग फ़ोन का एक कंप्लेन लिखवा लीजिएगा। वहाँ से एक आपको एक कॉपी मिलेगा, उस कॉपी का हेल्प से आप जिस कंपनी का सिम यूज़ करते थे वहाँ पे जाके आप अपना सिम निकलवा लीजिए। गवर्नमेंट ने अभी एक portal लॉन्च किया है जो पहले सिर्फ दिल्ली और राजस्थान के लिए था, अभी ऑल इंडिया के लिए है। इसका सक्सेस काफ़ी अच्छा है। इस portal का नाम है CEIR। इसमें जाके आप अपने चोरी हुए फ़ोन के IMEI number को track करवा सकते हैं, स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। CEIR portal को यूज़ करने के लिए सिंपली आप गूगल में CEIR लिख के सर्च करिएगा। यहाँ पे देखिएगा आपको दिखा रहा है W W W dot C E R dot G O V dot in. आप simply W W W dot C E I R dot G O V dot in पर जा सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे आप lost mobile को बुक करा सकते हैं, उसका रिक्वेस्ट भी देख सकते हैं। मोबाइल जब मिल जाए तो आप यहाँ पे अनब्लॉक करा सकते हैं। तो हम लोग बुक करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं एक फॉर्म खुला है। फॉर्म में जैसे आपसे पूछा जा रहा है मोबाइल नंबर, अगर दो है तो दो, एक है तो एक ही दे दीजिएगा। डुअल सिम अगर है तो दो I M I, single SIM है तो एक I am आई। अगर दोनों सिम आप उसमें यूज़ कर रहे थे तो दोनों I am आई दे दीजिएगा। ये मोबाइल नंबर वही दीजिएगा आप जो आपके पास अवेलेबल हो अभी, जिस पे आप ओ टी पी वगैरह ले सकते हैं। और जैसा कि आप बताए थे कि वो कंप्लेन कॉपी से आप अपना फ़ोन नंबर निकाल लिए होंगे, तो 24 घंटे बाद आपका एसएमएस सर्विस काम करता हो तो आप उस मोबाइल को भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से आप ब्रांड सेलेक्ट कर लीजिएगा, डिवाइस का जो भी मॉडल है, जैसे सैमसंग का ए चौदह हो गया, रियलमी जी टी, जो भी आपका मॉडल है वो कर दीजिएगा। उस फ़ोन का बिल यहाँ पे अपलोड कर दीजिएगा। लास्ट लोकेशन कहाँ आपको याद है वो डाल दीजिएगा, डेट दे, दे दीजिएगा, स्टेट सेलेक्ट कर लीजिएगा, डिस्ट्रिक्ट, पुलिस स्टेशन, जो कंप्लेन आपको जो कॉपी मिला है उसका नंबर और उसका ये कॉपी यहाँ अटैच कर दीजिएगा। मोबाइल ऑनर इन्फॉर्मेशन, आप ऑनर आप ही हैं तो आप अपना नाम और एड्रेस और एक आईडी प्रूफ अपलोड करिएगा। आईडी प्रूफ का यहाँ नंबर मांग रहा है, ईमेल आईडी दे दीजिएगा, कैप्चा भरिएगा, अपना मोबाइल नंबर देखिए, ओटीपी। यहाँ पे आपको एक डिक्लेरेशन मांग रहा है कि आप ये जो कर रहे हैं ये सारा इन्फॉर्मेशन सही है, अगर सही नहीं है तो बाद में आप पे कार्रवाई हो सकती है। यहाँ सबमिट करिएगा, रिक्वेस्ट आईडी मिल जाएगा, जो, जो आईडी आप यहाँ पे डाल करके चेक कर सकते हैं। अगर आपका फ़ोन मिल जाता है तो आप यहाँ पे आके उसे अनब्लॉक ज़रूर कराइएगा। तो जाइए अपने फ़ोन को track करवाइए, पर जाने से पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। कोई जानकारी या सुझाव हो तो कमेंट करें, एटलीस्ट एक लाइक तो कर ही दें। लाइक करने के लिए धन्यवाद।